شری गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चड़ावाते हैं वो चंद्रमा की स्तिपि लेकर आती है। इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तो ये दिन आपको मिले जुले फल प्रतिपादित करेगा ये दिन बुरा तो बिलकुल भी नहीं रहेगा लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं कहा जा सकता फिर भी अच्चे सयोग होने के कारण ये दिन आपके लिए शुभ ही रहेगा इस दिन चंद्रमा आप की कुंडली में तीसरे भाव में रहेंगे थर्ड हाउस में रहेंगे और वहां से भागिस्थान पर दुरुष्टी डालेंगे तो दिन काफी अच्छा और भागेशाली साबित हो सकता है तीसरा भाव पराक्रम का स्थान कहलाता है तो इस समय में आप पराक्रमी रहोगे ज व्यापरियों के लिए भी ये समय काफी अच्छा रहेगा व्यापरी इस दिन खुल कर निवेश कर सकते हैं ये समय आपके लिए तरक्की लेकर आया है तो अच्छे समय का अच्छा अलाब जरूर उठाए इस समय में आपकी धार्मिक चीदों की और रुची बढ़ती इस समय में आपकी बोली में मिठास रहेगी लोगों को प्रभावित करने में आप काम्याब रहोगे अगर आप राजनीती में है तो आपकी तरक्की काफी तेजी से हो सकती है आप इस वक्त एक अच्छे वक्ता के रूप में नजर आ रहे हो अगर कोई सरकारी काम करना है त इस समय का फाइदा जरूर उठाए किसी भी चीज की नई शुरुवात इस दिन आप कर सकते हो इस समय में आपका पराक्रम बढ़ेगा मान बढ़ेगा प्रतिष्टा बढ़ेगी खेल खुद से सम्मंदित खेतर से जुड़े लोगों के लिए समय काफी अच्छा है और डिफे यात्रा के भी अच्छे योग बन रहे है अपने बिजनेस या जॉब से सम्मंदित यात्रा भी इस समय में आपको करने पड़ सकती है यात्राय शुब रहेगी सफल रहेगी विदेश यात्रा के योग भी इस समय में पर रहे है विदेश से धन कमाने के मोगे भी मिल सकते है इस दिन आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी और आप शांत्व आनंदी जीवन का अनुभव करेंगे तो देखे तो लगबग हर क्षेत्र में काम्याभी वसफलता इस दिन आपको मिलती दिखाई दे रही है नोकरी करने वालों के लिए और व्यापरियों के लिए समय हर प्रकार से शुबसाबित होगा अगर स्टूडन्स की बात करते हैं तो स्टूडन्स को छोटी मोटी बहारी रुकावटे आ सकती है इस से पढ़ाई थोड़ी दिस्टर्ब हो सकती है जैसे अचानक से महमानगर आ सकते है अचानक आपको कोई नया काम करना पड़ सकता है लेकिन समय काफी अच्छा है अंत में आपकी पढ़ाई मन मुताबिक पूरी जरूर होगी अगर परसनल लाइब के बात करते हैं लव लाइब के बात करते हैं तो लव लाइब के लिए भी ये समय बहतरीन है कोई ऐसा रिष्टा आपकी जीवन में बन सकता है जो आपने सोचा तक नहीं होगा जी हाँ, जीवन के हर बलका पूरा आनद उठाने की कोशिश जरूर करें और आपके और आपके अपनों की जीवन को खुश्योंसे भर दें इस दिन आपका स्वास्त्य बढ़िया रहेगा आपका स्वास्त्य बिलकुल ठीक रहेगा, स्वस्त और मस्तर होगे इस समय में हरे रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर अधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगद रशन के तोर पर ले तो ज्यादा अच्छ रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्टी को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत हो जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से सा आप रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगा ही ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं हो होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी क अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमार घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरकी ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद.